हाय फ्रेंड्स, कैसे आप? अंकिता किचन्स में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मटर की सब्ज़ी। और मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। और चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। और सब्ज़ी बनाने के लिए पहले हम तेल को गर्म कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें हींग डाल देंगे। और ये हमारे सारे सूखे खड़ा मसाला इन्हें डाल के हल्का सा भून लेंगे और इन्हें हल्का सा ऐसे रोस्ट कर लेंगे। इससे फ्लेवर अच्छे आते हैं। हम डाल देंगे हरी मिर्च, दो चार लहसुन, अदरक, ये जीरा। इन्हें हल्का सा ऐसे रोस्ट कर लेंगे। और अब हम डाल देंगे अपना प्याज और हल्का सा इन्हें ऐसे चलाते हुए सॉफ्ट कर लेना है। प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो गया और अब हम डाल देंगे टमाटर और दो लाल मिर्च और इसे हल्का सा चला लेंगे और इसे ढक देंगे। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे और इसे चला के थोड़ी देर के लिए इसे ढक देंगे। दो से तीन मिनट के पका लेंगे, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। प्याज और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। जब तक हमारा मसाला ठंडा होगा तब तक हम ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। इससे टेस्ट अच्छा आता है। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं ना, और अवॉइड भी कर सकते हैं। हमने मसालों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमारा तेल भी गर्म हो गया है। हल्दी डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, इन सबको हल्का सा ऐसे रोस्ट कर लेंगे और अपने ग्राइंड किए हुए मसालों को इसमें ऐड कर देंगे। हमने मसालों को डाल के इसे अच्छे से भून लिया है। अब थोड़ी देर चलाते हुए इन्हें भूनना है। मैं आज इसे लंच में बना रही हूँ, आप इसे डिनर में भी बना सकते हैं। ये सब्ज़ी इतनी अच्छी बनती है, आप इसे पूरी, पराठा, रोटी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। हमने इसे तीन से चार मिनट चलाते हुए अच्छे से भून लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना क्रीम। मैंने इसमें फ्रेश मलाई यूज़ किया है, आप चाहे तो क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे हमने मसालों को अच्छे से भून लिया है और अब अपने मटर को इसमें ऐड कर देंगे और ऐसे ही इसे चला लेना है। चलाते हुए एक से दो मिनट ऐसे भून लेंगे हम। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हैं, लेकिन इतना ध्यान में रखें, हमने पहले भी नमक हल्का सा यूज़ किया था। हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है, आप देख सकते हैं तेल मसाले के ऊपर आ गया है। अभी ऐसे चला के अब थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे और पानी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, आपको कैसा चाहिए। ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको कैसी अच्छी लगती है। हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए थे अब इसमें ऐड कर देंगे और ऐसे करके इसे ढक दें और चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ढक के इसको पकाएँ। और आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। और अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। और थोड़ा सा इस पर धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता डालने से टेस्ट और फ्लेवर दोनों अच्छे आते हैं। खुशबू अच्छी आती है। और चलिए अब इसे सर्व करने के लिए एक बाउल में निकाल लेते हैं। हमने अपनी मटर की सब्ज़ी बना के रेडी कर लिया है। इसे बनाना बहुत आसान है, कम टाइम में बन जाता है। किसी गेस्ट के आने पे इसे बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है। घर में रखी हुई चीज़ों से आसानी से बन जाएगी। आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।